नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे sanjivan garbhsanskar के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। बहुत बार मुझे कमेंट बॉक्स में यह पूछा गया कि गर्भावस्था में पीठ दर्द जो होता है वो कॉमनली होता है क्या? तो आइए आज इस वीडियो में हम जानते हैं कि गर्भावस्था में पीठ दर्द क्यों होता है, कमर दर्द क्यों होता है और यदि आपको भी ये तकलीफ हो रही है तो इसके क्या क्या उपाय आपको करने हैं। सबसे पहले तो गर्भावस्था में पीठ दर्द या कमर दर्द होना यह कॉमन समस्या है। Actually it's a normal symptom of pregnancy, क्योंकि बहुत सारे रीजंस इसके पीछे होते हैं। जैसे कि ये जो प्रॉब्लम है 50 to 70% ladies में दिखाई देती है। सबसे इम्पोर्टेंट कारण होता है वजन का बढ़ना। 11 से 15 किलो वेट आपका बढ़ता है। हमारी जो रीढ़ की हड्डी है उस पर प्रेशर आता है बेबी के वेट का, तो रीढ़ की हड्डी सपोर्ट करती है बेबी को बढ़ने के लिए। इसके लिए ग्रेविटेशन के अपोजिट आपके गर्भ में आपका बेबी पल रहा है और वह पूरा जो सपोर्ट है वह रीढ़ की हड्डी उसे दे रही है। इसीलिए आपको लंबर पेन या लोअर बैक पेन होना कॉमन होता है। बेबी का वेट भी बढ़ता है और गर्भाशय का वेट भी बढ़ता है। यह भी एक रीज़न होता है आपको लो बैक पेन होने के लिए। कभी कभी ये कारण से हमारे पोस्चर में हमारी जो स्थिति होती है वो भी चेंज होती है, उसमें भी परिवर्तन होता है। इसीलिए बैक पेन ये कॉमनली पाया जाता है प्रेगनेंसी में। हार्मोन के चेंजेस के कारण भी बैक पेन होता है। दूसरा और भावनात्मक तनाव, स्ट्रेस, टेंशन, चिंता, ये जो होती है वो कारण भी रिस्पॉन्सिबल होता है लो बैक पेन के लिए। अभी ये जो डिफरेंट रीजंस है वो तो नॉर्मली होने वाले हैं, लेकिन हमको इसको एक प्रॉब्लम ना लेते हुए सबसे पहले तो इसको स्वीकार करना है। सबसे पहले तो आपको देखना है कि ये क्यों हो रहा है, क्योंकि मेरा बेबी बढ़ रहा है और मेरा बेबी जो बढ़ रहा है उसको मेरा बैक जो है वो सपोर्ट कर रहा है। It's a good sign no, कि मेरे बेबी को अच्छे से सपोर्ट मिल रहा है। और आपको एक बात बता दूं, ये परमानेंट बैक पेन नहीं होता या ये परमानेंट लंबर पेन नहीं होता, ये कुछ दिनों की बात है। जब डिलीवरी हो जाएगी तो ये पेन भी अपने आप कम हो जाएगा। लेकिन अभी आप जो दर्द सहन कर रही हो उसके लिए हमको क्या करना है, आइए जानते हैं इस बैक पेन को या इस लंबर पेन को कैसे हम ठीक करें या उसको कम करें। सबसे पहले तो आपको ध्यान देना है, ज़्यादा झुकना नहीं है। उठते समय भी डायरेक्टली सीधा न उठते हुए घुटनों से नीचे झुक के फिर उठना है। जब आप सोते हो तो प्रॉपर पोजीशन में आपको सोना है, करवट पे आपको सोना है। मैंने एक वीडियो डाला हुआ है कि गर्भावस्था में कैसे सोना है, वो भी आपने एक बार देख लेना।
उससे भी आपको हेल्प होगी कमर दर्द कम होने के लिए। दूसरा, आराम कुर्सी का भी आप यूज़ कर सकती है। लंबे समय तक आपको खड़ा नहीं रहना है। होता यूं कि ग्रेविटेशन फोर्स कंटिन्यू एक्ट हो रहा है, तो हमको क्या करना है, 1 या 1.5 घंटा यदि हम कंटिन्यू खड़े हैं तो 5 मिनट आपको रेस्ट करनी है, 5 मिनट लेटना है या करवट पे सोना है। जब आप सोते हो तो उठते समय भी डायरेक्टली उठना नहीं है, पहले हाथ टिका के फिर सपोर्ट लेके बाद में उठना है। इससे आपके बैक के ऊपर जो प्रेशर आता है वो कुछ हद तक कम होता है। फिर आप जब बैठते हो तो आपको पैर को क्रॉस करके नहीं बैठना है, सीधा बैठना है। हाई हील्स जो है वो यूज़ नहीं करनी है। आपको कमर दर्द ज़्यादा हो रहा है, ये सब आप कर रही है फिर भी आपको दर्द हो रहा है, तो आपको पेन किलर बिल्कुल भी नहीं लेना है। आपके गायनेकोलॉजिस्ट भी आपको यही सजेस्ट करेंगी कि पेन किलर आपको अवॉइड करनी है। फिर उसके बदले आप टेम्प्ररी उपाय कर सकती है, जैसे कि जो ऑइंटमेंट है या स्प्रे है वो ऊपर से लगा सकती है। दूसरा, आप हीटिंग पैड भी यूज़ कर सकती है। यदि आपको अच्छा लगता है मसाज से तो आप हल्की मसाज भी कर सकती है। फिर आपको टाइट कपड़े नहीं पहनने हैं, ढीले कपड़े पहनने हैं। और हाँ, आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। जो भी स्ट्रेस है, टेंशन है, वो तो बैक पेन के लिए रिस्पॉन्सिबल है ही है, लेकिन इसका बैड इम्पैक्ट आपके बेबी के ऊपर भी होता है। इसीलिए हम गर्भ संस्कार के क्लास में ये बताते हैं कि आपको जो स्ट्रेस है, टेंशन है, उसको डिलीट करना है और एंजॉय करना है हर मोमेंट प्रेगनेंसी का। तो टेंशन बिल्कुल ना ले, स्ट्रेस बिल्कुल ना ले और कम से कम मेडिसिन लो। और समझो आपको मेडिसिन लेनी ही है तो मैं एज अ Homoeopath आपको सजेस्ट करूंगी कि आप होम्योपैथिक मेडिसिन ले सकती है। होम्योपैथिक मेडिसिन बेस्ट है during pregnancy and it's very safe. आपके बेबी के लिए भी, आपके लिए भी होम्योपैथिक मेडिसिन सेफ होती है। और यदि आपको ज़्यादा तकलीफ है तो आप होम्योपैथिक मेडिसिन ले सकती है। तो ये सब उपाय आपको करने हैं और एंजॉय करना है हर मोमेंट प्रेगनेंसी का। यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिए। Sanjivan garbhsanskar को यदि आपने नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।